Hindi Sahitya Sampoorana Ghatanachakra quick revision with Aarti Sharma. दोस्तों, आपको मेरा चैनल पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ मेरे वीडियोस के अगले नोटिफिकेशंस को पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें। दोस्तों, हम कर रहे हैं हिंदी Net JRF परीक्षा चयनित विषय आधारित प्रश्न जून 2009 से जुलाई 2018 तक के प्रश्न पत्र। ठीक है दोस्तों, आज हम करेंगे जून 2011 का द्वितीय प्रश्न पत्र। ठीक है, जून 2011। तो चलिए देखते हैं प्रश्न एवं उनके उत्तर। गौर करेंगे दोस्तों, प्रश्न है महाप्रभु वल्लभाचार्य के शिष्यों का वृतांत किसमें है? तो दोस्तों चौरासी वैष्णवन की वार्ता, चौरासी वैष्णवन की वार्ता में महाप्रभु वल्लभाचार्य के शिष्यों का वृतांत है। ठीक है, तो ध्यान दें, महाप्रभु वल्लभाचार्य के शिष्य थे गोकुलनाथ। ठीक है, जिनकी रचना है चौरासी वैष्णवन की वार्ता। एक और है इनकी रचना दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता। दोनों ही रचनाओं को याद रखेंगे। ठीक, अगला प्रश्न है काशी में हम प्रगट भये, काशी में हम प्रगट भये रामानंद चैतायो, रामानंद चैताये चैताये। ठीक है, तो ये पंक्ति किसकी है? कबीर दास जी की पंक्ति है। ठीक है, रामानंद कबीर जी के गुरु थे। ठीक, इसलिए कबीर ने कहा काशी में हम प्रगट भये रामानंद चेताए। ठीक, कबीर दास नाम याद रखें। अगला प्रश्न है रासो शब्द की उत्पत्ति रसायन से किसने मानी है? तो रासो शब्द की उत्पत्ति रसायन से रामचंद्र शुक्ल ने मानी है। किसने? रामचंद्र शुक्ल ने। किससे? रसायन शब्द से। ठीक है, ध्यान रखें। अगला प्रश्न है लक्षण ग्रंथ का क्या अर्थ है? तो लक्षण ग्रंथ का अर्थ है काव्यांग विवेचन, काव्यांग विवेचन। ठीक है, याद रखें, लक्षण ग्रंथ का अर्थ है काव्यांग विवेचन। अगला प्रश्न है बिहारी, घनानंद, मतीराम तथा तोष आदि में रीति सिद्ध कवि कौन से हैं? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। ठीक, इसका सही उत्तर है कवि बिहारी लाल। ठीक, बिहारी के लिए सबसे ज्यादा जो प्रश्न पूछा जाता है वो यही कि बिहारी कैसे कवि है। तो ध्यान रखें, रीति काल की धारा के रीति सिद्ध कवि हैं, रीति सिद्ध धारा के कवि हैं। तो सीधे सीधे बताएं कि बिहारी रीति सिद्ध कवि हैं। ठीक, ध्यान दें, बिहारी, घनानंद, मतीराम, तोष आदि में से रीति सिद्ध कवि हैं कवि बिहारी लाल। ठीक है, और रीति मुक्त कवि हैं कवि घनानंद। ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है अनुमितिवाद, अनुमितिवाद के प्रतिष्ठाता कौन है? तो ध्यान रखें आचार्य शंकुक, आचार्य शंकुक अनुमितिवाद के प्रतिष्ठाता हैं। ठीक, ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न है, ध्यान दें, गौर करना जरा। किंशुक कुसुम जान कर झपटा भौरा सुख की लाल चोंच पर। ठीक है, किंशुक कुसुम जानकर झपटा भौरा सुख की, सुख मीन्स तोता, ठीक, सुख की लाल चोंच पर तोते ने निज ठोर चलाई जामुन का फल उसे सोचकर। ठीक है, तोते ने निज ठोर चलाई जामुन का फल उसे सोचकर। इस पंक्ति में कौन सा अलंकार है? तो भ्रांतिमान अलंकार है। ठीक है, भ्रांति उत्पन्न हो रही है। ठीक, पहले तो बात हो रही है किसकी, तो यहाँ पर देखो सबसे पहले तोता। ठीक है, ध्यान देना जरा। किंसुक कुसुम जानकर, किंसुम, किंसुक कुसुम जानकर झपटा भौरा सुख की लाल चौक पर तोते ने निज ठोर चलाई जामुन का फल उसे सोचकर। तो ये सोचकर ध्यान में, ठीक है, तो इस तरह से अगर शब्द आते हैं, ठीक है, या लगता है इस टाइप के अगर शब्द आते हैं पंक्ति में, तो समझ लेना कि वहां भ्रांतिमान अलंकार है। ठीक है, तो ये ऐसे पकड़ेंगे आप पंक्तियों में अलंकारों को। ठीक, तो जरा ध्यान दें। अगला प्रश्न है, काव्य अलंकार के रचयिता कौन है? तो भामे, आचार्य भामे की रचना है काव्य अलंकार। भामे का समय है छठवीं शताब्दी। ठीक, तो काव्य अलंकार के रचयिता हैं भामे। फिर है अगला प्रश्न, मराठी, गुजराती, मलयालम तथा हिंदी, इनमें से भारोपीय परिवार की भाषा कौन सी नहीं है? तो मलयालम, मलयालम भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है। इसके अलावा मराठी, गुजराती और हिंदी ये सभी भारोपीय परिवार की भाषा हैं, जबकि मलयालम भारोपीय परिवार की भाषा नहीं है। ठीक है, ध्यान रखेंगे, द्रविड़ परिवार की है, तो ध्यान दें। अगला प्रश्न है, ब्रज भाषा, ब्रज भाषा बोली कहाँ बोली जाती है, यानी ब्रज भाषा कहाँ बोली जाती है? तो मथुरा वृंदावन क्षेत्र में। ठीक है, मथुरा वृंदावन क्षेत्र में यानी श्री कृष्ण भूमि में, ध्यान रखें ब्रज भाषा बोली जाती है। तो ब्रज भाषा यानी कृष्ण काव्य ज्यादातर किसमें मिलता है? ब्रज भाषा में मिलता है, ध्यान रखना। अगर भूल जाएं तो ऐसे भी आप सेंस लगा सकते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, गौर करें, विश्वजन की अर्चना में नहीं बाधक था इस व्यष्टि का अभिमान। क्या है पंक्ति? विश्वजन की अर्चना में नहीं बाधक था, बाधक था इस व्यष्टि का अभिमान। यह पंक्ति किसकी है? तो ध्यान रहे अज्ञेय की पंक्ति है, अज्ञेय की पंक्ति है। ठीक है, विश्वजन की अर्चना में नहीं बाधक था इस व्यष्टि का अभिमान। ठीक है, ध्यान रखें, अज्ञेय की पंक्ति है। तो व्यष्टि, व्यक्ति, ठीक है, विशेष से संबंध अगर ऐसे सब शब्द मिलते हैं आपको तो ध्यान रखना अज्ञेय, ठीक है, अस्तित्ववाद से संबंधित थे, इसलिए उन्होंने व्यक्ति को पहले प्रायोरिटी दी है समाज की अपेक्षा, ठीक, तो ध्यान रखें। अगला प्रश्न है मतवाला, मतवाला के संपादक कौन थे? तो मतवाला पत्र समाचार पत्र जिसके संपादक थे निराला। इसको ऐसे याद करें, निराला मतवाला, निराला मतवाला, ठीक, तो ध्यान रखें मतवाला के संपादक थे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, ठीक। अगला प्रश्न है साखी, साखी किसका संकलन है? तो ध्यान रहे विजयदेव नारायण शाही, विजयदेव नारायण शाही का काव्य संकलन है, ठीक है, साखी, ध्यान रखेंगे संकलन है साखी। अगला प्रश्न है जीवन विवेक ही साहित्य विवेक है, जीवन विवेक ही साहित्य विवेक है, यह कथन किसका है? तो ध्यान रहे मुक्तिबोध का, मुक्तिबोध की पंक्ति है जीवन विवेक ही, यानी कि जिसमें जीवन के संबंध में अगर विवेक आ गया जिस व्यक्ति के अंदर, तो वही साहित्य का विवेक भी है, ठीक है, तो ध्यान रखें जीवन विवेक ही साहित्य विवेक है। किसने कहा? मुक्ति बोध ने, ठीक, गजानन माधव मुक्ति बोध। अगला प्रश्न है नंद दुलारे वाजपेयी जी, शिवदान सिंह चौहान, प्रकाश चंद्र गुप्त तथा रामविलास शर्मा, इनमें से प्रगतिशील आलोचक नहीं है। तो नहीं है वाला प्रश्न है, जरा ध्यान देंगे दोस्तों, ठीक है, ऑप्शन नहीं है यहाँ पर, सीधा आंसर देखें नंद दुलारे वाजपेयी जी, नंद दुलारे वाजपेयी जी प्रगतिशील आलोचक नहीं है, ठीक। इनके अलावा शिवदान सिंह चौहान, प्रकाश चंद्र गुप्त और रामविलास शर्मा, ये सभी प्रगतिशील आलोचक हैं और मार्क्सवादी सम आलोचक भी हैं, ठीक। तो ध्यान रखेंगे शिवदान सिंह चौहान, प्रकाश चंद्र गुप्त तथा रामविलास शर्मा, और जो नहीं है वे कौन है? नंद दुलारे वाजपेयी जी। तो एक प्रश्न दोस्तों मार्क्सवादी आलोचक या प्रगतिशील आलोचक से बन रहा है, ठीक है, तो आपको पता होने चाहिए कि कौन-कौन है और कॉमन नेम है, वही नाम बार-बार रिपीट हो रहे हैं, बस एक आध नाम का हेर फेर किया जा रहा है प्रश्न में, तो जरा ध्यान देंगे आप, ठीक है। अगला प्रश्न है, जरा ध्यान दे दोस्तों, अल्मा कबूतरी, अल्मा कबूतरी किसकी रचना है? तो मैत्रेयी पुष्पा की रचना है अल्मा कबूतरी, मैत्रेयी पुष्पा, अल्मा कबूतरी रचना है, ठीक है, मैत्रेयी पुष्पा जी की। अगला प्रश्न है विलोम किस रचना के पात्र हैं? तो ध्यान रहे मोहन राकेश का नाटक है आषाढ़ का एक दिन, आषाढ़ का एक दिन जिसके पात्र हैं विलोम, ठीक है, मल्लिका, विलोम, ये सब पात्र हैं इसके, ठीक, और कालिदास, ध्यान रखें।
अगला प्रश्न है, हिंदी भाषा की उत्पत्ति किससे हुई है? तो शौरसेनी अपभ्रंश से, शौरसेनी अपभ्रंश से हिंदी भाषा की उत्पत्ति हुई है। ठीक, आत्मकथा क्या है? तो ध्यान दें, आत्मकथा है तो सबसे पहले अर्धकथानक। ठीक है, अर्धकथानक क्या है? तो ध्यान रखें, बनारसी दास जैन कृत है अर्धकथानक। किसकी आत्मकथा? बनारसी दास जैन कृत है। ठीक है, और यह एक आत्मकथा है। ठीक, पहली आत्मकथा भी मानी गई है, ध्यान रखें। अगला प्रश्न है, गौर करें, छितवन की छां, छितवन की छां निबंध संग्रह के रचयिता कौन है? तो विद्यानिवास मिश्र, विद्यानिवास मिश्र जी का निबंध है छितवन की छां। ठीक है, मैंने आपको बताया पिछले प्रश्न पत्र में भी कि विद्यानिवास मिश्र जी के जितने भी निबंध हैं उन्हें सब याद कर ले दोस्तों, जरूर पूछे जाते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न है, ध्यान दें, कालक्रम के अनुसार चतुरसेन शास्त्री जी के उपन्यासों का सही अनुक्रम क्या है? तो यहाँ पर बात हो रही है चतुरसेन शास्त्री जी के उपन्यासों की, जरा ध्यान दें। सबसे पहले हृदय की परख, हृदय की परख उपन्यास कब आया? 1918 ईस्वी में। फिर आया हृदय की प्यास, हृदय की प्यास 1932 ईस्वी में, 1932 ईस्वी। फिर आया इनका उपन्यास अमर अभिलाषा, अमर अभिलाषा कब आया? 1932 ईस्वी में, 1932 ईस्वी। फिर आया इनका उपन्यास आत्मदाह, आत्मदाह कब आया? 1937 ईस्वी, 1937 ईस्वी में। तो ध्यान रखें दोस्तों, चतुरसेन शास्त्री जी के उपन्यास हृदय की परख, हृदय की प्यास, अमर अभिलाषा, आत्मदाह, ये सभी आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी के उपन्यास हैं। ठीक है, समय भी याद रखें, 1918 समय है किसका? हृदय की परख। 1932 हृदय की प्यास, 1932 सेम ईयर अमर अभिलाषा, फिर 1937 यानी पांच साल बाद आत्मदाह। ठीक है, ये सभी उपन्यास आचार्य चतुरसेन शास्त्री जी के उपन्यास हैं। ठीक, और सही अनुक्रम में है। ध्यान दें। अगला प्रश्न, कालखंड की दृष्टि से, किस दृष्टि से? कालखंड की दृष्टि से कहानियों का सही अनुक्रम क्या है? तो कहानियों का सही अनुक्रम है, देखते हैं। सबसे पहले है जयशंकर प्रसाद जी की कहानी ग्राम, कब आई? 1911 ईस्वी में। कब आई ग्राम कहानी? तो ध्यान दें 1911 ईस्वी में। फिर आई कहानी कफन, किसकी है? जयशंकर सॉरी प्रेमचंद जी की कहानी है कफन, और प्रेमचंद की अंतिम कहानी भी है। घीसू माधव इसके पात्र हैं, किसके? कफन कहानी के। 1936 ईस्वी में आई हुई कहानी है। फिर है डिप्टी कलेक्ट्री, डिप्टी कलेक्ट्री ये कब आई कहानी? 1955 ईस्वी में, 1955 ईस्वी में। फिर आई कहानी पाल गोमरा का स्कूटर, पाल गोमरा का स्कूटर उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी, उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी। ठीक है, तो ध्यान रखें कहानी ग्राम उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी, एक बार ग्राम के लेखक भी देख ही लेना। ठीक, तो थोड़ा सा मुझे कंफ्यूजन है, फिर भी आप देख लेना। ठीक, तो ग्राम उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी, कफन उन्नीस सौ छत्तीस ईस्वी, डिप्टी कलेक्ट्री उन्नीस सौ पचपन ईस्वी और पाल गोमरा का स्कूटर उन्नीस सौ सत्तानवे ईस्वी। ठीक है दोस्तों, रचनाकारों के आधार पर भी आप अगर क्रम में लगाएंगे तो भी आप याद कर पाएंगे। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे ये सही अनुक्रम है कहानियों का। नाटकों का सही अनुक्रम देखें जरा। अगला प्रश्न है नाटकों का सही अनुक्रम। सबसे पहले भारतेंदु हरिश्चंद्र जी का नाटक है भारत दुर्दशा, कब आया? अठारह सौ अस्सी में, भारत दुर्दशा अठारह सौ अस्सी ईस्वी। फिर है राज्यश्री जयशंकर प्रसाद जी का नाटक राज्यश्री, कब आया? उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में, उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी में। फिर जगदीश चंद्र माथुर जी का नाटक है कोर्णांक, कोर्णांक कब आया? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में, उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। फिर है खजुराहो का शिल्पी, खजुराहो का शिल्पी, ये नाटक कब आया? उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में, उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में। ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो एक बार फिर से सुने, भारत दुर्दशा अठारह सौ अस्सी ईस्वी, राज्यश्री उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी, कोर्णांक उन्नीस सौ बावन ईस्वी, खजुराहो का शिल्पी उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी। ये नाटकों का सही अनुक्रम है। ठीक, अगला प्रश्न है काल क्रमानुसार ग्रंथों का सही अनुक्रम क्या है? तो देखते हैं यहाँ कुछ ग्रंथ हैं, काव्य शास्त्रीय ग्रंथ, जरा ध्यान दें। सबसे पहले नाट्य शास्त्र, ठीक है, भरत मुनि का ग्रंथ है नाट्य शास्त्र, ठीक है, ईसा पूर्व द्वितीय शती, जिसका समय है, सॉरी नाट्य शास्त्र भामे का है, भामे। तो दोस्तों ध्यान रहे, भामे नहीं भरत मुनि ही सही नाम है, भामे नहीं है, भरत मुनि, भरत मुनि की रचना है नाट्य शास्त्र, ठीक है, ध्यान रखें ईसा पूर्व द्वितीय शती इसका समय है। फिर है काव्य अलंकार सूत्रवृत्ति, काव्य अलंकार सूत्रवृत्ति कब आई है? आठ सौ ईस्वी में, ठीक है, आठ सौ ईस्वी में, ठीक। तो ध्यान रखें दस रूपक, दस रूपक कब आई? नौ सौ चौहत्तर ईस्वी में, नौ सौ चौहत्तर ईस्वी में, ठीक है। फिर है काव्य प्रकाश, काव्य प्र, का, काव्य प्रकाश किसकी? मम्मट की, आचार्य मम्मट की रचना है काव्य प्रकाश, ठीक है। बारहवीं शती, क्या समय है? बारहवीं शती, तो ध्यान रखेंगे।
तो दोस्तों याद रखेंगे नाट्य शास्त्र किसकी रचना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, भरत मुनि की। ठीक है, ईसा पूर्व द्वितीय शती इसका समय है। फिर है काव्य अलंकार सूत्रवृत्ति, ठीक, 800 ईस्वी। फिर है दस रूपक, धनंजय की रचना है, आचार्य धनंजय की दस रूपक 1974 ईस्वी। ठीक, फिर काव्य प्रकाश आचार्य मम्मट की रचना है, 12वीं शती इसका समय है। ठीक है, देख लेना फिर भी एक बार इनके रचनाकार। ठीक, तो ये सभी क्या हैं, कालक्रमानुसार ग्रंथ हैं और जो कि सही अनुक्रम में हैं। अगला प्रश्न है, गौर करें, प्रकाशन काल के अनुसार यात्रा, यात्रा वर्णनों का सही अनुक्रम क्या है? तो प्रकाशन काल के अनुसार देखें दोस्तों, सबसे पहले अरे यायावर रहेगा याद, किसका है ये? अज्ञेय का यात्रा वर्णन है, 1953 ईस्वी में आया हुआ यात्रा वृतांत है। ठीक, फिर है देश विदेश, देश विदेश कब आया? 1957 ईस्वी में, 1957 ईस्वी में आया हुआ यात्रा वृतांत है देश विदेश। फिर है हस्ते निर्झर दहकती भट्टी, हस्ते निर्झर दहकती भट्टी, ये, ये भी क्या है, एक यात्रा वृतांत है। कब आया? 1966 ईस्वी में, 1966 ईस्वी में। फिर है तंत्रालोक से यंत्रालोक तक, तंत्रालोक से सॉरी तंत्रलोक से यंत्रलोक तक कब आया? 1968 ईस्वी में, 1968 ईस्वी। तो इस प्रकार हमने देखा, सबसे पहले अरे यायावर रहेगा याद यात्रा वृतांत आया कब? 1953 ईस्वी। फिर आया देश विदेश 1957 ईस्वी। फिर है हस्ते निर्झर दहकती भट्टी 1966 ईस्वी। फिर है तंत्र लोक से यंत्र लोक तक 1968 ईस्वी। ठीक है, याद रखेंगे दोस्तों। अगला प्रश्न है, रचनाकारों का सही अनुक्रम बताना है। तो ध्यान दें, सबसे पहले भगवती चरण वर्मा, भगवती चरण वर्मा, इनका समय है 1903 से 1981 ईस्वी, 1903 से 1981 ईस्वी। फिर है हरिवंश राय बच्चन जी, हरिवंश राय बच्चन जी, इनका समय है 1907 से 2003, 1907 से 2003 ईस्वी। फिर है अज्ञेय, अज्ञेय का समय है दोस्तों 1911 से 1987 ईस्वी, 1911 से 1987 ईस्वी। फिर है नरेंद्र शर्मा, नरेंद्र शर्मा, इनका समय है 1913 से उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी, 1913 से उन्नीस सौ उन्यासी ईस्वी, नरेंद्र शर्मा। ठीक है, तो ये सभी रचनाकार हैं। एक बार फिर से सुने, सबसे पहले भगवती चरण वर्मा, फिर है बच्चन, फिर है अज्ञेय, फिर है नरेंद्र शर्मा। ठीक है, याद रखेंगे सही अनुक्रम इनका।
अगला प्रश्न देखें दोस्तों, ज्ञानपीठ पुरस्कार। ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त रचनाकारों का सही अनुक्रम क्या है? तो ध्यान दें, सबसे पहले दिनकर। दिनकर यहाँ पर बात करना, ध्यान देना, ज्ञानपीठ पुरस्कार, ठीक है। अब देखते हैं किस किस को मिला है, तो उन रचनाकारों का सही अनुक्रम। सबसे पहले दिनकर, ठीक है, दिनकर को उन्नीस सौ बहत्तर ईस्वी में ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। फिर मिला अज्ञेय को उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में, फिर मिला निर्मल वर्मा को उन्नीस सौ निन्यानवे ईस्वी में, फिर मिला कुंवर नारायण जी को दो हज़ार पाँच ईस्वी में, दो हज़ार पाँच ईस्वी में, ठीक है, ध्यान रखेंगे दोस्तों। तो सबसे पहले दिनकर को, फिर अज्ञेय को, फिर निर्मल वर्मा को, फिर कुंवर नारायण जी को, इन सभी को क्या मिला? ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला। समय आपके सामने है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, ठीक। दिनकर को उर्वशी के लिए, अज्ञेय को कितनी नावों में कितनी बार के लिए, ठीक है। तो इस तरह से ध्यान रखेंगे दोस्तों ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्तकर्ता को। अगले, अगला प्रश्न है, आदिकालीन रचना, रचनाओं का सही अनुक्रम बताना है। तो सबसे पहले भरतेश्वर बाहुबली रास, ठीक है, भरतेश्वर शालिभद्र सूरी की रचना है भरतेश्वर बाहुबली रास, कब आई? ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी में, ठीक है। फिर है स्थूली भद्र रास, स्थूली भद्र रास कब आई? बारह सौ नौ में, बारह सौ नौ ईस्वी में। फिर है नेमी नाथ रास, ठीक है, नेमी नाथ रास कब आई है? बारह सौ तेरह ईस्वी में, बारह सौ तेरह ईस्वी में, ठीक है। फिर है संगीत रत्नाकर, संगीत रत्नाकर ये कब आई? चौदह सौ सैंतीस से अड़तीस ईस्वी में, चौदह सौ सैंतीस से अड़तीस ईस्वी में। तो ध्यान रखें आदिकालीन रचनाओं का सही अनुक्रम क्या है दोस्तों? भरतेश्वर बाहुबली रास कब आई? ग्यारह सौ चौरासी ईस्वी। फिर है स्थूली भद्र रास बारह सौ नौ ईस्वी। फिर है नेमिनाथ रास बारह सौ तेरह ईस्वी। फिर है संगीत रत्नाकर चौदह सौ सैंतीस से अड़तीस ईस्वी, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगर इनके रचनाकार देखने हैं तो दोस्तों आप मेरे वन लाइनर क्वेश्चन वाले वीडियोस देख लें एक बार, ठीक है, Aadikaal के, तो उसमें आपको सीक्वेंस वाइज सारे रचनाकार और उनकी रचनाएं देखने को मिल जाएंगी, ठीक है। अगला प्रश्न है, गौर करें दोस्तों, रचना काल के अनुसार सही अनुक्रम क्या है? तो रचना काल के अनुसार पूछा जा रहा है। सबसे पहले है इंद्रधनु रौंदे हुए, इंद्रधनु रौंदे हुए उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी, ठीक है, इंद्रधनु रौंदे हुए, क्या समय है इसका? उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी। फिर है रघुवीर सहाय की रचना सीढ़ियों पर धूप, सीढ़ियों पर धूप 1960 ईस्वी, 1960 ईस्वी। ठीक है, इसके बाद है नए इलाके, नए इलाके कब आई? ये 1996 ईस्वी में। फिर है बाजश्रवा के बहाने, बाजश्रवा के बहाने कब आई रचना दोस्तों? ध्यान रखें 2008 ईस्वी में, 2008 ईस्वी में। तो इस तरह देखा हमने, सबसे पहले इंद्रधनु रौंदे हुए थे, तो इसका समय है उन्नीस सौ सत्तावन ईस्वी। फिर है सीढ़ियों पर धूप 1960 ईस्वी, नए इलाके में उन्नीस सौ छियानवे ईस्वी। फिर है ब्रज बाजश्रवा के बहाने 2008 ईस्वी। ठीक है, ये रचना काल के अनुसार सही अनुक्रम है। देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, सही सुमेलन है, ध्यान दें, पंक्तियां हैं, काव्य लक्षण है, ठीक है, और उनके प्रतिष्ठापक आचार्य हैं। तो सबसे पहले काव्य लक्षण है शब्दार्थौ सहितौ काव्यम, शब्दार्थौ सहितौ काव्यम, काव्यम, ठीक है, किसका है ये? तो ध्यान रखें ये काव्य लक्षण है आचार्य भामह का, ठीक है, आचार्य भामह का। एक बार भामह का समय भी देख लें, मुझे थोड़ी कंफ्यूजन है छठवीं या आठवीं, क्योंकि कुछ किताबों में छठवीं शताब्दी लिखा मिला है, कुछ किताबों में आठवीं शताब्दी लिखा मिला है, ठीक है, तो आप दोनों ही समय को लेकर के चलें, जो ऑप्शन में आए उसे टिक कर दें, ठीक है, तो ध्यान रखें दोस्तों, बाकी इनकी रचना के अनुसार भी इनका समय आप लगा सकते हैं, ठीक। तो शब्दार्थौ सहितौ काव्यम किसका है ये काव्य लक्षण? आचार्य भामह का। फिर है शरीरम तावत दी, क्या है? शरीरम तावत दी दिष्टार्थ, ठीक है, तावदिष्टार्थ, शरीरम तावदिष्टार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली, शरीरम तावदिष्टार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली, ये किसकी, किसका काव्य लक्षण है? आचार्य दंडी का, आचार्य दंडी का। एक बार फिर से सुने, भाव्य का काव्य लक्षण शब्दार्थ सहित काव्यम और दंडी का काव्य लक्षण है शरीरम तावदिष्टार्थ व्यवच्छिन्ना पदावली, ठीक है। अगला काव्य लक्षण है रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्दः काव्यम, रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्दः काव्यम किसका है ये? पंडित पंडित राज जगन्नाथ जी का काव्य लक्षण है और बहुत ज्यादा पूछा जाता है, ऑप्शन में एक पंक्ति इनकी होती है, ठीक। तो पंडित राज जगन्नाथ जी का काव्य लक्षण है रमणीयार्थ प्रतिपादकः शब्दः काव्यम। फिर है आचार्य विश्वनाथ का काव्य लक्षण, ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनकी रचना है साहित्य दर्पण, याद रखें, ठीक। तो आचार्य विश्वनाथ, इनका काव्य लक्षण है वाक्यम रसात्मक काव्यम, वाक्यम रसात्मक रसात्मकम काव्यम, ये किसका काव्य लक्षण है? तो आचार्य विश्वनाथ का काव्य लक्षण है वाक्यम रसात्मकम काव्यम, ठीक है।
अगला प्रश्न है, ध्यान दे दोस्तों, सही सुमेलित है। यहाँ पर कुछ वाद दिए गए हैं यानी विचारधाराएं हैं, ठीक है। तो जरा देखते हैं सबसे पहले, और यहाँ पर कुछ पाश्चात्य नाम है तो वो ध्यान दें, ठीक है। पाश्चात्य आलोचकों के नाम जरा गौर करें। सबसे पहले अभिव्यंजनावाद, अभिव्यंजनावाद किसका है ये? बेनेदेत्तो क्रोचे का अभिव्यंजनावाद, ठीक है। अगर बात आए अभिव्यक्तिवाद, अभिव्यक्तिवाद, ठीक है, तो ये ध्यान रखें वो अलग है, ठीक है। उसके हैं अभिनव गुप्त, हिंदी में है वो, लेकिन ये कहाँ की बात हो रही है? पाश्चात्य काव्यशास्त्र की बात हो रही है, ठीक। तो अभिव्यंजनावाद क्रोचे, ठीक। फिर है ऑप्शन बी अंतश्चेतनावादी यथार्थवाद, अंतश्चेतनावादी यथार्थवाद, इससे संबंध किसका है? D H Lawrence, D H Lawrence क्या है इनका, इनकी विचारधारा क्या है? तो ध्यान दें, अंतश्चेतनावादी यथार्थवाद, डी एच लॉरेंस, ठीक। फिर है स्वच्छंदतावाद, स्वच्छंदतावाद रोमांटिसिज्म, ठीक है, स्वच्छंदतावाद, इसके, इससे संबंध है किसका? वर्ड्सवर्थ का, वर्ड्सवर्थ का, वर्ड्सवर्थ नाम याद रखें, स्वच्छंदतावाद। फिर है संप्रेषण, संप्रेषण, संप्रेषण यानी कम्युनिकेशन, ठीक है, इससे किसका संबंध है? आई ए रिचर्ड्स का, आई ए रिचर्ड्स का। तो याद रखें अभिव्यंजनावाद बेनेदेत्तो क्रोचे, अंतःचेतना, अंतश्चेतनावादी यथार्थवाद डी एच लॉरेंस, स्वच्छंदतावाद वर्ड्सवर्थ और संप्रेषण रिचर्ड्स, ठीक है। तो ये सभी क्या हैं? ये सभी इनकी विचारधाराएं हैं, नाम याद रखेंगे दोस्तों। वर्ड्सवर्थ, वर्ड्सवर्थ, रिचर्ड्स और क्रोचे, इनको तो दिमाग में बिठा लें अच्छे से, ठीक है। नया नाम जो है वो है डी एच लॉरेंस, तो इनका भी याद कर लें, अंतश्चेतनावादी यथार्थवाद, ठीक है। अगला प्रश्न है, जरा ध्यान दे दोस्तों। सबसे पहले यहाँ पर सुमेलित है निबंधकार और उनकी कृतियां। तो सबसे पहले निबंधकार हैं कुबेरनाथ राय जी। कौन? कुबेरनाथ राय जी। इनका निबंध है प्रिया नीलकंठी, प्रिया नीलकंठी। फिर है निबंधकार हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। इनका निबंध है भीष्म को समा नहीं किया, भीष्म को समा नहीं किया, ठीक है, ध्यान दें। फिर है विश्वनाथ विश्व सॉरी विद्यानिवास मिश्र जी, विद्यानिवास मिश्र जी। इनका निबंध है मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है। रिपीटेड है दोस्तों, ध्यान रखेंगे, ठीक। फिर है ऑप्शन डी रामचंद्र शुक्ल जी, रामचंद्र शुक्ल जी। इनका निबंध है चिंतामणि, चिंतामणि, याद रखें। तो सबसे पहले कौन? कुबेरनाथ राय जी। इनका निबंध है प्रिया नीलकंठी। फिर है हरि हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, इनका निबंध है भीष्म को समा नहीं किया। फिर है विद्यानिवास मिश्र जी, इनका निबंध है मेरे राम का मुकुट भीग रहा है, मेरे राम का मुकुट भीग रहा है। फिर है रामचंद्र शुक्ल जी, इनका निबंध है चिंतामणि, चिंतामणि। तो ध्यान रखेंगे दोस्तों इन सभी निबंधकार एवं उनकी कृतियों को। अगला प्रश्न है, जरा ध्यान दे दोस्तों, क्या है? यहाँ कुछ कहानीकार हैं और कहानी है सुमेलित हैं। तो देखते हैं सबसे पहले कहानीकार उषा प्रियंवदा। उषा प्रियंवदा की कहानी है वापसी, बहुत ही इंपॉर्टेंट कहानी, दो तीन बार रिपीट हो चुकी है, ठीक। तो उषा प्रियंवदा की कहानी है वापसी। फिर है मन्नू भंडारी, ठीक है, मन्नू भंडारी, इनकी कहानी है अकेली, ठीक है, मन्नू भंडारी की कहानी है अकेली, याद रखें। फिर है कृष्णा सोबती जी, कौन? कृष्णा सोबती जी, इनकी कहानी है सिक्का बदल गया, सिक्का बदल गया। किसकी कहानी है? कृष्णा सोबती जी की कहानी है सिक्का बदल गया। फिर है दोस्तों ऑप्शन डी निर्मल वर्मा, निर्मल वर्मा, इनकी कहानी है परिंदे। कौन सी? परिंदे, ठीक है। तो ध्यान रखें चारों की चारों कहानियां बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक। तो ध्यान से सुने, उषा प्रियंवदा की कहानी वापसी, मन्नू भंडारी की कहानी अकेली, कृष्णा सोबती जी की कहानी सिक्का बदल गया और निर्मल वर्मा जी की कहानी है परिंदे, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, ध्यान दें, सही सुमेलित प्रश्न, उपन्यास है और उनके उपन्यासकार। तो जरा ध्यान दें, सबसे पहले उपन्यास है पुनर्नवा, पुनर्नवा उपन्यास, जिसके उपन्यासकार हैं हजारी प्रसाद द्विवेदी जी, ठीक है, पुनर्नवा हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का उपन्यास है। फिर है कब तक पुकारूं, ठीक है, कब तक पुकारूं, ये उपन्यास किसका है? रांगेय राघव जी का, रांगेय राघव जी का उपन्यास है कब तक पुकारूं, ठीक है। फिर है भूले बिसरे चित्र, भूले बिसरे चित्र, ये किसका है? तो ध्यान रहे भगवती चरण वर्मा जी का, भगवती चरण वर्मा जी का उपन्यास है भूले बिसरे चित्र। फिर है मनुष्य के रूप, मनुष्य के रूप, ये किसका उपन्यास है? तो ध्यान रहे यशपाल का उपन्यास है मनुष्य के रूप, ठीक। तो उपन्यास हमने देखे कौन कौन से, गौर करना जरा। पुनर्नवा, ये किसका उपन्यास है? हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का। फिर है कब तक पुकारूं, ये उपन्यास किसका है? तो दोस्तों रांगेय राघव जी का। फिर है भूले बिसरे चित्र, ये उपन्यास किसका है? तो ध्यान रहे भगवती चरण वर्मा का, भगवती चरण वर्मा का उपन्यास है भूले बिसरे चित्र। फिर है मनुष्य के रूप, मनुष्य के रूप, ये किसका उपन्यास है? तो यशपाल का उपन्यास है मनुष्य के रूप, ठीक है, ध्यान रखेंगे।
अगला प्रश्न है, जरा ध्यान दे दोस्तों, सही सुमेलित प्रश्न है और पंक्तियां हैं और कवि हैं। ठीक है, तो यहाँ पंक्ति है सबसे पहले, जिधर अन्याय है उधर शक्ति है, जिधर अन्याय है उधर शक्ति, ऐसे है ये पंक्ति, जिधर अन्याय है उधर शक्ति, ये किसकी पंक्ति है? तो सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की पंक्ति है, जिधर अन्याय है उधर शक्ति। ठीक है, फिर है पंक्ति दूसरी, नारी तुम केवल श्रद्धा हो, नारी तुम केवल श्रद्धा हो, तो ये किसकी है? जयशंकर प्रसाद जी की पंक्ति है, नारी तुम केवल श्रद्धा हो। ठीक है, जयशंकर प्रसाद, ध्यान रखें, श्रद्धा कामायनी की पात्र भी हैं। ठीक है, फिर है, और ये अन्याय से याद रख लें, निराला की पंक्ति है, अन्याय और शक्ति, ऐसे शब्द बना लें। पंक्तियां देखो पूरी याद किसी को नहीं रह सकती, लेकिन आप उनमें से कुछ ऐसे कीवर्ड्स निकाल लें दोस्तों, जो जैसे ही पंक्ति आपके सामने आए तो वो कीवर्ड आपके दिमाग में क्लिक कर जाए। ठीक, तो जरा ध्यान देना। अगली पंक्ति है, बहुत दिनों तक चक्की रोई चूल्हा रहा उदास। ठीक है, ये ऐसे होगी पंक्ति। तो किसकी है ये? ये नागा अर्जुन की कविता है, अकाल और उसके बाद। ठीक है, चूल्हा रोया चक्की रही बड़ी उदास। ठीक है, कुछ इस तरह से है। तो ये है बहुत दिनों तक चक्की रोई चूल्हा, ठीक है, रहा उदास, तो ये पंक्ति है नागा अर्जुन की। जरा देखते हैं अगली पंक्ति। तो दोस्तों देखेंगे चौथी पंक्ति क्या है, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, ये पंक्ति किसकी है? दिनकर की, रामधारी सिंह दिनकर जी की पंक्ति है। ठीक है, तो सबसे पहले हमने पढ़ी कौन सी पंक्ति, एक बार फिर से देखें। हमने पढ़ी दोस्तों अन्याय जिधर है, सॉरी जिधर अन्याय है उधर शक्ति, किसकी पंक्ति है? कवि निराला की। फिर है नारी तुम केवल श्रद्धा हो, नारी तुम केवल श्रद्धा हो, जयशंकर प्रसाद की पंक्ति है। फिर है बहुत दिनों तक चक्की, चक्की और चूल्हा शब्द याद रखें, चक्की और चूल्हा। ठीक है, तो बहुत दिनों तक चक्की रोई चूल्हा रहा उदास, किसकी पंक्ति है? वैद्यनाथ मिश्र यानी नागा अर्जुन जी की पंक्ति है। ठीक है, वैद्यनाथ मिश्र इनका वास्तविक नाम था। ठीक, अगली पंक्ति है, ध्यान दें, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है, किसकी पंक्ति है? तो ध्यान रहे दिनकर की पंक्ति है, रामधारी सिंह दिनकर जी की पंक्ति है, सिंहासन खाली करो कि जनता आती है। तो याद रखेंगे सभी पंक्तियों को दोस्तों।
अगला प्रश्न है, जरा ध्यान दे दोस्तों, सुमेलित है, यहाँ पर कुछ विधाएं दी गई हैं और उनकी रचनाएं हैं, तो जरा गौर करें। सबसे पहले विधा है कविता, ठीक है, तो कविता कौन सी है? अबूतर कबूतर। अबूतर कबूतर किस विधा की रचना है? कविता की। फिर है रचना शाहद, शहादत नामा। शहादत नामा ये किस विधा की रचना है? तो यह एक कहानी है, शहादत नामा, ठीक है, कहानी है। फिर है दोस्तों पहला गिरमिटिया। पहला गिरमिटिया गिरिराज किशोर जी का उपन्यास है। क्या है? उपन्यास है पहला गिरि, गिरमिटिया गिरिराज किशोर। फिर है दोस्तों कहानी देहांतर। कौन सी? देहांतर, ठीक है, ये देहांतर कहानी भी पढ़ लें आप, बहुत बार रिपीट हुई है, ध्यान रखना, पात्र भी पूछे जाते हैं। तो यह क्या है? देहांतर क्या है? सॉरी, कहानी नहीं है, यह एक नाटक है। देहांतर एक नाटक है, ठीक है, तो ध्यान रखें। सबसे पहले क्या है? कविता अबूतर कबूतर, फिर है कहानी शहादत नामा, फिर है, एक बार फिर से सुने दोस्तों, ठीक है, ध्यान देना जरा। कविता है अबूतर कबूतर, कहानी है शहादत नामा, उपन्यास है पहला गिरिमिटिया गिरिराज किशोर जी का उपन्यास, फिर है नाटक देहांतर, ठीक है, नाटक देहांतर, ठीक है, याद रखेंगे ये सभी विधाएं और उनकी रचना, ठीक। और मेरी महत्वपूर्ण पुस्तकें एवं रचनाकार वाले वीडियोस देख लें, उनमें आपको ये सभी रचनाएं मिल जाएंगी, ठीक है। अगला सुमेलित प्रश्न है, ध्यान दें दोस्तों, यहाँ कुछ पात्र हैं, ठीक है।